हमारे YouTube पे हम जाएंगे और जो भी आपका चैनल अकाउंट है जैसे हमारे यहाँ चैनल अकाउंट डिजिटल सर्चा का है उससे आपको साइन अप करना है तो अब आप सर्च करेंगे कुछ वीडियो के बारे में जो की काफी फेमस हो सकती है और जोने आप अपने चैनल पे श स्टन्स के बारे में आपको अपने सर्च बार में टाइप करना है स्टन्स स्ट यू एंट्स जैसे ही आप स्टन्स टाइप करेंगे यहाँ पर बहुत सारे स्टन्ट वीडियो आप देख पा रहे हैं यह वीडियो नौ महीने पुराना है इस पे कुछ 33,000,000 के आसपास आप किसी भी एक वीडियो को खोल के चेक करेंगे तो हम जब इस वीडियो में जाएंगे और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे तो यहाँ पर जो यूट्यूयूब चानल Creator होता है वह श्तेंड़ लाइसंस लगा देता है यूट्यूब का ताकि कोई भी इसे reuse नहीं कर पाए मतलब कोई और बंदा इस channel के video को use ना कर पाए पर दोस्तों बहुत से videos होते हैं जो free में available होते हैं और जो reuse के लिए भी available होते हैं जिनमें आप modification भी कर सकते हैं और आप उनके दुरू अपने channel से monetization भी कर सकते हैं तो जानते हैं दोस्तों ऐसे कुछ video के बारे में और कैसे इने search करना है किस तरह से अपने channel पर share करना है दोस्तों आप यहाँ पर उपर एक filter का mark देख पा रहे हैं आपको इस filter के mark के उपर click करना है यहाँ पर जब आप click करेंगे आप जैसे यहाँ click करते हैं आपको बहुत सारे option देख रहे है upload date से आप filter कर सकते है content को आप type से filter कर सकते है duration से content के features क्या क्या है 4K video है, HD है, subtitle है, 3D है creative common है, live है, purchase है, 360 है इससे आप filter कर सकते है आप sort कर सकते है relevancy से, upload date से, view count से और ratings से तो दोस्तों हमें जब free content देखना है तो हमें यहाँ पे select करना है creative common creative common एक ऐसा feature है जिससे आप creative common license के videos देख पाएंगे और वो सारे videos free में available होते reuse के लिए creative common select करने के बाद में दोस्तों हम search करेंगे view count से भी view count में वो आपको सबसे दादा view वाले videos बताएगा जैसा कि आप देख रहे हैं यह BF vs GF एक channel है इसने दो महीने पहले एक video डाला था और इस video पे 18,00,000 views हैं तो आईए दोस्तों इसी video से हम test करते हैं इस video का नाम है amazing floating stunt जैसे ही आप इसको एक नए tab में खोलेंगे और आप description में जाएंगे इस video के आप चेक कर सकते हैं यह जो video है यह video का license जो है वो creative common attribution license है और de-use के लिए allowed है other youtuber community के लिए तो दोस्तों इस video को हम अपने channel पे share कर सकते हैं और वहाँ से इस video का monetize भी कर सकते हैं आईए जानते हैं कैसे करना है सबसे पहले दोस्तों आप अपने channel पे जाएंगे channel के right side में click करके creator studio पे जाएंगे जब आप creator studio पे पहुँच गए हैं उसके बाद में आपको यहाँ create का option देख रहा है सबसे नीचे left side में आप create के option पे click करेंगे जैसे ही आप create के option पे click करते हैं तो तीन option मिलते हैं audio library, music policies and video editor friends अब आपको यहाँ video editor के उपर click करना है जैसे ही हम इसके उपर click करते हैं यहाँ पे हमारा video editor option आजाता है अब friends यहाँ पे आप देख पारें कुछ icon बने आ रहे हैं आपके पास में हम icon select करेंगे CC का CC का जो icon है यह creative common videos दिखाता है तो friends सेम तरीके से हम example लेते हैं इस वीडियो उपर वाले वीडियो best of ghost rider का जब हम इसको एक नए टाप में खोलेंगे और आप check करेंगे तो इसके description में भी आपको detail मिलेंगी कि यह video भी creative common right attribution license रखता है अपने साथ में और यह reuse के लिए allow करता है आपको तो friends जैसे हम example लेते हैं कि अगर यह video हमें हमारे channel पर share करना है तो हम किस तरह से करेंगे और किस तरह से इसको monetize कर सकते हैं तो friends हम वापिस अपने channel पर आएंगे हम इस video का title जो है वो copy कर लेंगे और हमारे channel के editor के अंदर इसको type करके search कर लेंगे friends जैसे ही हम यह title search करते हैं तो हमारे पास में first result same video का आ रहा है अब इस video को हम कैसे use करें अपने channel पर कैसे share करें एक तरीका तो होता है दोस्तों कि आप इस video को download करो और वापिस से अपने channel पर upload करो इसकी जगे friends आप सीदे youtube के my editor के अंदर जा करके इस video को drag कर सकते हैं drag video here पर जैसे ही आप इसको drag करते हैं यह video buffer हो जाता है आपके channel के video editor पर और आपको कुछ filters, कुछ fixing, कुछ text add करने का option कुछ audio add करने का option audio के volume, bass, trouble सारी चीज़े change करने का option भी देता है आप इसको changes अगर करना चाहरे तो कर सकते हैं अगर आप को changes करना चाहरे तो change आप अपने हिसाब से कर सकते हैं कुछ edit कर सकते हैं और इसके बाद में finally जब आप इस video को upload करना चाहरे तो आप यहां right side पे create video के option पे click कर दें जैसे ही आप यहाँ click करेंगे यह आपका video बन चुका है आपके channel के लिए अब आपने click करा अब यह video process हो जाएगा कुछ minute के अंदर और digital search के channel पे share हो चुका होगा हम आपको कुछ second में दिखाते हैं किस तरह से यह process होगा तो friends जैसा हमने आपको बताया था कुछ second के अंदर यह video process हो जाएगा आप देख पा रहें यह video process हो चुका है और यह video मेरे channel पे digital search पे as my video आ गया है और यहाँ पे play हो गया है friends आप इस video को मैं normal video की तरह edit कर सकता हूँ इसका description आइड कर सकता हूँ इसमें tags include कर सकता हूँ आईए देखते हम कैसे करना है यह friends मैं video editor पे गया video editor पे जाने के बाद मैं मैंने यह एडिट बटन पे click करा अब मैं इस video का नाम कर सकता हूँ best यहाँ पे आइड कर देता हूँ अपना description best ever god writer gosh rider best ever bike stunts and इसके बाद मैं edit करने के बाद मैं यहाँ पे अपने description भी आड कर अपने tags आड कर सकता हूँ जैसे कि stunts bike stunts best ever stunt bike stunt 2016 है भी तो 2016 आड कर देता हूँ तो फ्रेंस इस तरह से मैं editing कर सकता हूँ और save कर सकता हूँ अपने changes को और यहाँ पे monetization का जो option है वहाँ जाकर के मैं monetization भी start कर सकता हूँ और इस video के तूप पैसे कमा सकता हूँ जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं यहाँ पर मैं monetization को start कर देता हूँ और url को copy करके मैं इस url को search कर लेता हूँ अब आप देख सकते हैं मेरे वीडियो का जो title है detail है वो change हो गई है जैसे मैं मानलो अभी वापिस title change करता हूँ best bike stunt ही कर देता हूँ इसको और यहाँ से save करता हूँ तो यह changes यहाँ मेरे channel पर display हो जाएंगे तो आप देख पा रहे हैं यह best bike stunts यहाँ पर आ गया है साथ मेरे वीडियो पर monetization भी start हो गया है तो friends इतना असान है बिना खुद का वीडियो बनाये दूसरों के वीडियो शेयर करके YouTube से पैसे कमाना अगर आपको यह वीडियो इंट्रेस्टिंग लगा है तो आप हमारे वीडियो को like share जरूर करिए comment करिए आप अपने friends के साथ शेयर करिए ताकि वो भी इस तरह से पैसे कमा सकें और साथ में आप हमार से नीचे अगर कोई question है तो comment box में लिख करके पूच सकते हैं friends ऐसे interesting video देखने के लिए हमारे channel को